दोस्तों, भागदौड़ भरी ज़िंदगी में हर इंसान आर्थिक रूप से संपन्न होना चाहता है। आर्थिक रूप से संपन्न होने के लिए लोग कई तरह के उपाय भी अपनाते हैं। कई लोग तो अपने जीवन में धन की देवी माँ लक्ष्मी को खुश करने के लिए पूरा दिन पूजा पाठ बाकी चीज़ों में लगा देते हैं। अगर आप भी अपने घर में माँ लक्ष्मी की कृपा चाहते हैं तो कुछ उपायों को अपनाकर ऐसा किया जा सकता है। ऋषि मुनि बताते हैं कि अगर लक्ष्मी माता को प्रसन्न करना है तो घरों में प्रयोग होने वाली झाड़ू का उपयोग भी माँ लक्ष्मी को खुश करने के लिए किया जाता है। बहुत ही कम लोग जानते हैं कि आर्थिक दृष्टि से झाड़ू कितनी महत्वपूर्ण है। इसी झाड़ू की वजह से व्यक्ति करोड़पति व कंगाल दोनों बन सकता है। कुछ शास्त्रों में तो झाड़ू को लक्ष्मी और उसकी बहन अलक्ष्मी से जोड़कर देखा जाता है। आप भी झाड़ू के कुछ रोचक उपाय अपना करके आर्थिक रूप से संपन्न हो सकते हैं। जानिए आपको कौन से उपाय हैं, परंतु उन्हें जानने से पहले जो भी दोस्त हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में घंटी का बटन दबा करके ऑल पे क्लिक कर दें, जिससे हमारी सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। दोस्तों, माना जाता है कि धन की देवी माँ लक्ष्मी का वास झाड़ू में होता है, इसलिए झाड़ू पर कभी भी पैर नहीं मारना चाहिए। ऐसा होने पर लक्ष्मी माता रूठ जाती है। शास्त्रों में कहा जाता है कि झाड़ू को हमेशा ही कृष्ण पक्ष में खरीदना चाहिए। अगर आप झाड़ू को शुक्ल पक्ष में खरीदते हैं तो झाड़ू दुर्भाग्य का कारण बन सकती है। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार हमेशा झाड़ू बुआने के बाद में साफ़ करके रखें। झाड़ू को कभी भी खड़ी करके नहीं रखना चाहिए। ऐसा करने से घर में कलह होता है। हमेशा इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि झाड़ू को कभी भी घर के उत्तर और पूर्व के बीच की दिशा में नहीं रखें। उत्तर और पूर्व का दिशा जो होती है, वो देवताओं के आगमन का स्थान होता है, देवताओं का पूजा स्थान होता है, उसमें बाधाएँ आती हैं, साथ ही दुर्भाग्य अपने आप चलकर आपके घर आ जाता है। झाड़ू को हमेशा घर के किसी कोने में छिपा कर के रखना चाहिए। जहाँ तक संभव हो सके तो इसे घर के अंधेरे वाले स्थान में रखना चाहिए। माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए किसी भी मंदिर में ब्रह्म मुहूर्त में तीन झाड़ुओं का गुप्त दान करें। झाड़ू किसी और के घर पे नहीं देना चाहिए, केवल मंदिर में दान कर सकते हैं।
दोस्तों, वास्तुशास्त्र के मुताबिक घर में झाड़ू लगाने के लिए दिन के पहले चार पैर को उचित माना जाता है। ब्रह्म मुहूर्त में झाड़ू सबसे लगाना श्रेष्ठ रहता है, जबकि रात के समय पर जो चौथा पैर है, उस समय पर कभी भी झाड़ू नहीं लगानी चाहिए, उसे अनुचित माना गया है। यानी कि सूर्य उदय के समय झाड़ू लगाएँ और सूर्य अस्त के बाद में झाड़ू नहीं लगानी चाहिए। माना जाता है सूर्यास्त के बाद रात को झाड़ू लगाने से घर में दरिद्रता आती है, धन की देवी लक्ष्मी रूठ जाती है। लेकिन कई बार ऐसी स्थिति पैदा हो जाती है कि आपको सूर्यास्त के बाद में झाड़ू लगानी पड़ जाती है। अगर लगानी पड़े शाम को झाड़ू तो आप ये काम करें कि आप झाड़ू लगाएँ तो सूर्यास्त के बाद में जब आप झाड़ू लगा रहे हैं, जैसे कई बार कहीं आप बाहर घूमने गए हैं, रात को घर पहुँचते हैं तो घर में धूल जमा होती है, झाड़ू लगानी पड़ती है तो ऐसे में जो कूड़ा इकट्ठा होता है उस कूड़े मिट्टी को घर के एक कोने में रख दें, उसे रात के समय घर से बाहर ना फेंकें, क्योंकि ऐसा करने से लक्ष्मी उसके साथ में चली जाती है। रात में कभी झाड़ू लगा के कूड़ा घर से बाहर नहीं फेंका जाता। दोस्तों, ये हमने आपको झाड़ू से संबंधित जानकारी दी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब जरूर करें। आगे की वीडियो में और जानकारी के साथ।